News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। प्रदेश भर की चार बड़ी खबरों को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। बात करते हैं पहली खबर की। कोरोना को लेकर एक बार फिर Madhya Pradesh सरकार अलर्ट मोड पर है। जिस तरह जबलपुर में एक महिला की मौत हुई थी, सतहत्तर वर्षीय महिला की मौत हुई। इंदौर में पैंतीस प्रतिशत एक्टिव केस हैं। इसके बाद सरकार अलर्ट मोड पर आई है। उस मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक बैठक बुलाई है। आपको बताएं कि जबलपुर में कोरोना संक्रमित सतहत्तर वर्षीय महिला की मौत दर्ज हुई है। एक महीने बाद प्रदेश में कोरोना के मौत का यह दूसरा मामला हुआ है। जिस इससे पहले 19 मार्च को एक व्यक्ति की मौत हुई थी। फिलहाल प्रदेश में एक्टिव केस की संख्या 70 पार पहुंच चुकी है। इसमें 35 प्रतिशत एक्टिव केस केवल इंदौर में है, जो एक चिंता का प्रमुख विषय बताए जा रहे हैं। आपको बताएं कि पड़ोसी राज्यों में कोरोना के एक्सई वेरिएंट को केसेस मिलने के बाद स्वास्थ्य महकमा एमपी में पहले से अलर्ट जारी कर चुका है। बढ़ते खतरे को देखते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक बैठक बुलाई। स्वास्थ्य विभाग और चिकित्सा विभाग की अफसरों के साथ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बैठक की। बैठक में मुख्यमंत्री ने सभी जिलों की स्थिति पता की। सीएम ने कहा कि प्रदेश में कोरोना नियंत्रण में है, फिलहाल इसके लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सीएम ने उन जिलों की निगरानी करने के भी निर्देश दिए जहां केस ज़्यादा बढ़ रहे हैं। बारह वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों को वैक्सीन में तेज़ी लाने की बात कही गई। प्रदेश में आपको बताएं कि बावन में से 48 ऐसे ज़िले हैं जहां एक भी कोरोना के केस नहीं है और रिकवरी रेट 3.6 प्रतिशत बताया जा रहा है। क्योंकि जिस तरह इंदौर का केस आया, एक सतहत्तर वर्षीय महिला की मौत हुई, एक लंबे समय बाद कोरोना से मौत हुई, इसको लेकर सरकार थोड़ा अलर्ट मोड पर आई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अफसरों के साथ आज बैठक की, लेकिन सीधे तौर पे कहा कि अभी चिंता का कोई विषय नहीं है, सरकार इसके लिए एक्टिव मोड पर है और 12 वर्ष से अधिक बच्चों को जल्द से जल्द वैक्सीनेशन की तैयारी जिस तरह चल रही है और उसको तेज़ी लाने की तैयारी में है सरकार। बात करें दूसरी बड़ी खबर की तो Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कांग्रेस कमेटी की अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात की है। मुलाकात डेढ़ बजे के हुई है यह बैठक और लगभग एक घंटे तक यह बैठक चली है। इस दौरान विभिन्न राजनीतिक मुद्दों पर, संगठन की अंदरूनी विषयों पर, आगामी रणनीति को लेकर, पार्टी के आगामी कार्यक्रमों को लेकर उनसे चर्चा हुई है। इस बैठक के कई मायने निकाले जा रहे हैं। जिस तरह से क्योंकि कमलनाथ के घर में एक बैठक हुई थी जिसमें प्रदेश के बड़े नेता सब बैठक में शामिल हुए थे और रणनीति लगाई बनाई गई थी और एक गुटबाजी की जो चर्चा होती है इसको दरकिनार करते हुए कांग्रेस एकजुट होने की तैयारी कर रही है। और इसके बाद अब मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ की आज सोनिया गांधी से मुलाकात डेढ़ बजे के लगभग ये मुलाकात हुई, एक घंटे तक चली, जिसमें तमाम विषयों पर चर्चा हुई।
बात करें अगली खबर की तो Madhya Pradesh में प्राइवेट कर्मचारियों को लिए एक खुशखबरी की खबर है। आपको बताएँ कि Madhya Pradesh में प्राइवेट कर्मचारियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी यह है कि प्रदेश की शिवराज सरकार ने निजी क्षेत्रों के छोटे उद्योग के कर्मचारियों को हर माह पाँच पाँच हज़ार रुपये इंसेंटिव देने की तैयारी की जा रही है। वहीं Madhya Pradesh के युवा उनको नौकरी देने वाली कंपनी बैंक से लो, लोन के लिए दो प्रतिशत अनुदान की भी तैयारी में है। आपको बताएँ कि सीएम शिवराज सिंह चौहान की बैठक में यह सहमति के बाद यह प्रस्ताव की तैयारी की, की जा रही है, जिसे जल्द ही कैबिनेट में भी पेश किया जाएगा। अगर ऐसा हुआ तो Madhya Pradesh पहला राज्य होगा जो इस तरह की पहल करेगा, जिसको जिस तरह से इसकी बात चल रही थी कि पाँच पाँच हज़ार रुपये इंसेंटिव Madhya Pradesh के प्राइवेट कंपनियों को मिलेगा, जिससे वहीं Madhya Pradesh के युवाओं को जो नौकरी देने के लिए बैंक लोन पर दो प्रतिशत का अनुदान देने की भी सरकार के द्वारा तैयारी की जा रही है। बात करें अंतिम खबर की तो Madhya Pradesh में शिवराज सरकार किसानों को लेकर एक्टिव मोड पर दिखाई दे रही है। शिवराज सरकार ने किसानों के हित में एक और निर्णय लेते हुए एक कमेटी गठित की है। आपको बताएँ कि सरकार के इस फैसले की जानकारी देते हुए प्रदेश के कृषि मंत्री कमल पटेल ने जानकारी देते हुए बताया कि Madhya Pradesh में गेहूँ निर्यात के लिए महत्वपूर्ण बैठक की गई। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में यह बैठक की और मंत्रालय में आयोजित की गई, जिसको लेकर Madhya Pradesh में शिवराज सरकार ने किसानों और उनकी फसल को अधिक से अधिक रेट मिल सके इसके लिए इसको लेकर बैठक की गई और इसमें चर्चाएँ की गई। आपको बताएँ कि इसके लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने निर्देश दिया कि Madhya Pradesh में अधिक से अधिक गेहूँ निर्यात हो ताकि किसानों को उनकी गेहूँ की फसल का ज़्यादा से ज़्यादा दाम मिल सके। इसके लिए सरकार एक टीम गठित की गई है जो राज्यों के बाहर से निर्यातकों को संपर्क कर प्रदेश की मंडियों में पंजीयन कराकर किसानों को से अधिक से अधिक गेहूँ खरीद सकेगी। कृषि मंत्री कमल पटेल ने बताया कि अभी तक चार लाख इक्यासी हजार मैट्रिक टन गेहूँ निर्यात के लिए बंदरगाह पहुँच चुका है। बाकी 20 टन मैट्रिक टन गेहूँ निर्यात के लिए सरकार लक्ष्य रखा गया है और जिसको सरकार पूरा करेगी। और जिस तरह किसानों को लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सरकार लगातार एक्टिव मोड पर है और उनको गेहूँ के खरीदी के अच्छे दाम मिल सके ताकि किसानों की को दिक्कत ना हो, इसको लेकर तमाम बैठकें पहले भी की जा चुकी है और इसके बाद एक नई टीम गठित के करने की की गई है और जिसमें सरकार किसानों को उनके उचित दाम उनके गेहूं का मिल सके निर्णय ले रही है। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.